हलो स्टूदेंट्स आयम हियर तो गिव इन्फरमेशन अबाउट माइ थ्री नूली लॉच्ट प्रोड़क्ट्स स्फम रैपिड, स्फम स्विफ्ट अंड मास्टर मैनुवल स्फम रैपिड अंड स्विफ्ट लेक्चर्स है और मास्टर मैनुवल बुक्स है तो मैं रैपिड और स्विफ्ट के बारे में अभी बात करती हूँ और मास्टर मैनुवल के बारे में अगले वीडियो में बात करूँगे ठीक है बसिकली आइ थिंक बिफोर गोइग एड अएड आऊट वांट तो गिव इंफरमेशन अबाउट ऑल आवर लेक्चर्स का फोर्माट कि किस किस फॉर्माट में अवेलेबल हैं तो guys, basically, तीन फॉर्माट में हमारे लेक्चुर्स अवेलेबल है, SFM Regular, SFM Swift, और SFM Rapid. रेगुलर के बारे में मुझे नहीं लगता जादा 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 कन्फूजन है आपको, क्योंकि सभी को पता है कि जिसने SFM पहले कभी नहीं किया है, और SFM पहली बार अगर कर रहे हो, तो आप हमेशा रेगुलर ही लोगे, किसी का भी लोगे, लेकिन रेगुलर लोगे, हमारा जो SFM Regular है, वो 180 तो 190 आवर्स के लेक्चुर्स हैं, और लाइफ क्लास्रूम के एंवार्मेंट में वो पूरा रेकॉर्ड हुआ है, दिस्टर्बेंस जैसी कोई चीज उसके अंदर में नहीं है, बिकास हमने उसकी प्रॉपर एडिटेंग करी है, और बच्चों को अच्छा लगा है वो प्रोड़क्ट काफी, बट उसके बारे में साथ ज्यादा मैं अभी नहीं बोलना चाहती, I would focus more on SFM SWIFT and SFM Rapid, जिसको लगता है कि उसकी conceptual clarity प्रॉपर नहीं है, और वो exam उसने दिया और उसका clarity नहीं आई, या कांड अफ सब्जेक्ट के अंदर में या अच्छे नंबर नहीं आए, और उसको लगता है कि अगर मेरे को कम टाइम में सारे concepts रिवाइस करने है, then I think SFM Rapid would be the most appropriate product, rather में अगर बोलूँ तो दिसंबर से लेके अभी तक हमने बहुत अच्छा सेल किया SFM Rapid का, and बच्छों की feedback भी बहुत अच्छी आई है, because मैंने पढ़ाया भी बहुत अराम से है उसके अंदर में, क्योंकि I always believe that कि speed को आपन fast कर सकते हैं, but speed को आप slow नहीं कर सकते, जल्दी खतम करना है, तो मैं उतने questions उसके अंदर नहीं दे सकती, तो काफी अच्छे questions फिर भी cover करने की कोशिस की है, मैंने, और थोड़े questions प्रैक्टिस करने को भी दिया है, तो any student who, किसी के भी आपने lectures पहले बाए किया हो, आपने पढ़ा हो, और आपको फिर भी लगता है कि आपको gap आ रहा है, आपको थोड़ी से और clarity चाहिए, then you should go for SFM Rapid, या आपने भी exam दिया और आपका clear नहीं हुआ, because you think कि exam के hall में आपको gap feel हो रहा था, then you should go for SFM Rapid, मेरे हिसाब से वो 100 hours का जो course है, आप आराम से 15 days के अंदर में खतम कर सकते हैं, उसके बाद आप कोई भी बुक उठा लो, आप institute का material उठा लो, आप old course का practice manual उठा लो, आप कोई भी faculty जिससे आपने पहले पढ़ा हो, आप उनकी भुक उठा लो, I am sure you will be able to do all the sums for that matter, यह बात हो गई rapid के बारे में, स्विफ्ट के बारे में discussion ज्यादा है, कि बच्चे बुर्णे माम, यह क्या चीज़ है, 130 hours का course, तो I think I would explain you properly, अच्छली पिछले साल क्या हो रहा था, कि तब तक हमारे पास में दो ही course थे, एक regular था, एक fast track था, 80 hours का राधर fast track था, तो दो काटिगरी के बच्चे, बच्चे नमबर वन, वो बच्चे जिनोंने CA enter clear किया, फर एजमपल अगर में इस तरम का example लो, तो आपका CA enter का result निकला, और वो पॉजिटिव हो गया, और आपका May 21 में, suppose करो कि आपका attempt to do हो गया, and you want to give group 1, तो obvious ही बात है कि आप 2-200 hours का course, आप 4 मेने के अंदर में, 4 सब्ट का नहीं कर सकते, it is not possible for you to do that, तो in that scenario, वो एक category का बच्चा हुआ, दूसरा, कि आपने group 2 दिया, और आपका clear हो गया January, या whatever, and आपका May 21 में, यह मेरे personal counselling के बाद भी, यह मेरे personal counselling के बाद भी, they were buying 80 hours of fast track, and believe me, I used to pray to God, कि भगवान करे पेपर अच्छा है, वरनन यह लोग पास नहीं करेंगे, क्योंकि, guys, यह जही तुम ध्यान देना, कि अगर कोई चीज 200 घंटा जितनी पढ़नी है, तो वो 200 घंटा तुमको पढ़ना है, ऐसे, मताँ कोई भी faculty आप regular का ले लो, आप, almost all of them are teaching 180 to 200 hours, because आपका उतना content है जो आपको पढ़ना है, लेकिन आप 80 hours में कैसे करोगे, फिर आप कितना सारा portion उसके अंदर में मिस हो जाएगा, तो, I was not able to help them, because मेरे पास उससमें product ready नहीं था, तो अभी मैंने क्या किया, कि मैंने जो recording करी है, Swift के लिए, उसमें मैंने क्या किया, I have taken a mid path, जैसे ये product आपका regular भी नहीं है, और ये product आपका fast track भी नहीं है, अगर आपके पास में time कम है, तो मैंने क्या किया, कि मैंने regular की almost समझो, तो सारे concepts, और काफी हद तक बोलो, तो almost सारे questions ही करा दिया हैं, ज़्यादा कुछ बचा नहीं, थोड़ा बहुत जो बच गया, जो regular के comparison में मैं नहीं करा पाई, वो मैंने practice के तौर पे, with solutions आपको दे दिया है, जो कि आप खुद कर सकते हो, लेकिन believe me, it is as good as regular, if you have less amount of time, तो उन बच्चों के लिए, मैंने 130 hours का course बनाया, जहां पे they will learn all the concepts, and they will get ample practice also, यह जो आपका, you know, swift है, इसके अंदर मुझे time थोड़ा कम लगा, पढ़ाया बहुत अराम से है जबकी, क्योंकि मैं जब live classroom environment पढ़ाती हूँ ना, तो हमारा behavior बत natural रहता है, चार बच्चे डाउट्स भी पूछते हैं, हम एक चीज को ज़्यादा बर repeat भी करते हैं, थोड़ा slow भी जाते हैं, थोड़ी extra बाते भी करते हैं, थोड़ा time उसके अंदर भी जाता है, लेकिन Swift studio recorded है, तो to the point बात किया है, अच्छा खासा बहुत ज़्यादा एक्स्प्लेइन किया, तो पूरे अराम से किया है, और slow slow जाने की वज़ज़ से, वो थोड़ा सा कम time में record हो गया, लेकिन there has been no compromise in terms of the quality, so any student who has cleared his or her inter, CA inter just now and they want to appear for May 21, guys you can go with Swift, no problem at all, okay, so take your call because both the products are very very good, और जिनका पहले एक बार भी नहीं हुआ है, और जो पहली बार पढ़ रहे हैं, और जिनके पास time भी बहुत है, उनको रेगुलर रे लेना चाहिए, okay, so this was about Rapid and Swift, we are doing great for both the products, I am really happy I could devote so much of time for all the students in these two courses, books are really really good because I could give a lot of time in the lockdown, कि मुझे बुख कैसी चाहिए, and all the questions are with answers, actually, सारे questions Swift or Rapid दोनों में answers के साथ हैं, लेकिन फिर भी में आपको बोलूँगे कि अगर ये product आप बाई कर रहे हो, दोनों में से कोई भी एक, तो आप answers लिखे वे हैं, तो इसका ये मतलब नहीं होगा कि आप answers नहीं लिखोगे, आप answers लिखो, आप भले presentation वाले पाट पर थोड़ा सा compromise कर लो, बुझे टाइम कम होगा आपके पास में, लेकिन जो core part है solution का, आपने हाथ से अपने notebook में आप जरूर लिखना, बिखोगे का अपको कंट्रोल आएगा पने आपको कंट्रोल नहीं आएगा. If you have any queries, guys, you can mail us or you can WhatsApp or you can put it on the Telegram or you can like, you know, kind of, YouTube में questions आपको है। and don't forget to subscribe our channel. Okay, thank you so much. झाल झाल